कोरोना वायरस से बचाव के लिए साफ सफाई से लेकर हर चोटी-चोटी आदते भी सही रखना ज़रूरी है वरना आप में संक्रमन का खत्रा फैल सकता है मेडिकल एक्सपेट्स के अनुसार अगर आप कोरोना वायरस से बच कर रहना चाते हैं जितना जल्दी हो सके इन आदतों को छोड़ दे कई डेंटल सर्जन का कहना है कि नाखुन के अंदर सभी प्रकार के किटानों पाए जाते हैं बिना दोए हाथों को सीधे मुं में डालने से बैक्टीरिया आसानी शे शरीर में प्रवेश कर सकते हैं अगर आपको मुहासो को खोड़ना अगर आपको मुहासो की समस्या है तो स्क्रीन ट्रीटमेंट लेने के लिए आप इस समय पार्लर नहीं जा सकते हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप इसका इलाज खुदी करने लगेंगे इस मामारी के दोरान आपको कोई भी ऐसा क काम नहीं करना चाहिए जिससे आपकी सहयत खत्रे में बढ़ जाए इस समय वायरस किसी भी सतय पर रह सकता है ऐसे में चैरे पर हुए मुहासो को बार बार चुने से संक्रमन का खत्रा हो सकता है नमबर तीन बालों को उंगलियों में लपिटना अगर आपको अपने बालों क कि दो हफ्तों में दोते हैं तो इस आदत को बदलने की सरोथ है वायरस सता पर कुछ दिनों तक जिन्दा रहता है इसको शरीर के संपर्ग में आने वाले कप्रों को नियमित रूप से दोते रहे नमबर पांच बातरूम के वाश बेसिन पर तूथ ब्रश रखना हो सकता है क कि आप दातों के सफाई बहुत अच्छे तरीके से करते हों लेकिन एक गलत आदत आपको विमार बना सकती है कुछ लोगों को बातरूम के वाश बेसिन के पास फ्लैट तरीके से तूथ ब्रश रखने की आदत होती है वायरस सता पर कई दिनों तक रहता है फ्लैट ब्रश में वायरस या अन्य के टानू हो सकते है नमर साथ खाना शेर करना यह मामारी एक दूसरे से फैल रही है ऐसे में अगर आपको खाना शेर करके खानी की आदत है तो समल जाएं वायरस खाना पानी और बरतन शेर करने से भी फैल सकता है गोरोना वायरस से जुड़ी ऐसी ही औ और इंट्रेस्टिंग रूस के लिए